हेलो फ्रेंड्स, आज हम कार्पल्स बोन के नाम याद करने के लिए एक आसान ट्रिक के बारे में बात करेंगे, जिससे आपको कभी भी कार्पल्स बोन के नाम याद करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत सिंपल ट्रिक है, जिससे कुछ ही टाइम में आपको कार्पल्स बोन के नाम याद हो जाएंगे। यह ट्रिक जानने से पहले radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। यह हमारी कार्पल्स बोन होती है, इसे Wrist bone भी कहा जाता है, जो टोटल आठ बोन होती है। इन कार्पल्स बोन को याद करने का सबसे आसान ट्रिक है, जो है स्नेहलता टिंडे पकाओ तुम्हारे टिंडे कच्चे हैं। तो आइए जानते हैं इस ट्रिक से कार्पल्स बोन या Wrist bone ko kese yaad किया जाए। स्नेह का फर्स्ट कैपिटल होता है एस, एस मतलब स्केफॉइड। जो स्केफॉइड बोन होती है वह हैंड के थंब की साइड होती है। लता का फर्स्ट कैपिटल है एल, एल मतलब ल्यूनेट। टिंडे का फर्स्ट कैपिटल है टी, टी मतलब ट्राइक्यूट्रम। पकाओ का फर्स्ट कैपिटल होता है पी, पी मतलब पिसीफॉर्म। तुम्हारे का फर्स्ट कैपिटल होता है टी, टी मतलब ट्रैपेजियम। टिंडे का फर्स्ट कैपिटल होता है टी, टी मतलब ट्रैपेजोइड। कच्चे का फर्स्ट कैपिटल होता है सी, सी मतलब कैपिटेट। और है का मतलब एच, एच मतलब हेमेट। आइए इन कार्पल्स बोन को एनाटॉमिकली देखते हैं। यह रेडियस बोन होती है, जिस साइड थंब होता है उस साइड रेडियस बोन होती है। यह एक अल्ना बोन होती है और यह फाइव मेटाकार्पल्स बोन होती है। Carpals bone scaphoid, capitate, trapezium, trapezoid, hamate, pisiform, triquetrum, lunate होती है। यह टोटल आठ बोन होती है। सो फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर व radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।